प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। तो आज हम बच्चों झारखंड बोर्ड के वर्ग नवम क्लास नाइन्थ का हिंदी का 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective सवालों को इस वीडियो में करवाने वाले हैं, जो आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपके हिंदी का बच्चों एग्जाम 1 मार्च को होने वाला है। ठीक है, और उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना। ठीक है, और देख लेने के बाद अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके हिंदी का एग्जाम में जो सबसे पहले जो पूछा जाएगा बच्चों सवाल, वो आपका एक गद्यांश रहेगा। ठीक है, और इस गद्यांश को को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, और उससे रिलेटेड कुछ सवाल पूछे जाएंगे, उसका जवाब देना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग गद्यांश को पढ़ते हैं और समझते हैं। क्या है, भारतवर्ष बहुत पुराना देश है, उसकी सभ्यता और संस्कृति भी बहुत पुरानी है। भारतवासियों को अपनी सभ्यता और संस्कृति पर बड़ा गर्व है। जी हाँ बच्चों, भारतवर्ष जो है बहुत पुराना देश है और यहाँ की जो सभ्यता है, संस्कृति है, कल्चर है, वो बहुत पुराना है। और भारतवासियों मतलब कि हम लोगों को भारत इस यहाँ की सभ्यता और संस्कृति में बहुत गर्व है, है ना, प्राउड फील करते हैं हम लोग। क्या है, वैज्ञानिक आविष्कारों को द्वारा प्राप्त नए साधनों को अपनाते हुए भी जब अनेक अन्य देशवासी अपने पुराने रहन सहन और रीति रिवाज को बदलकर नए तरीके से जीवन बिताने लगे, तब भी भारतवासी अपनी पुरानी सभ्यता और संस्कृति पर डटे रहे। ठीक है, बहुत काल तक यह देश ऋषि मुनियों का देश कहलाता रहा है। ठीक है, बहुत समय तक ये ये जो देश है ऋषि मुनियों का देश कहलाता रहा। ठीक है, विश्व के मानव जीवन के उस नए दौर का असर पूर्ण रूप से भारतवासियों पर पड़ा नहीं। ठीक है, अब देखिए क्या लिखा है आगे कि हवाई जहाज की सैर की सुविधा के मिलने के बाद भी पैदल जाने वाली तीर्थ यात्राएं होती ही रही। मतलब सोचिए कि हवाई जहाज भी आ गया, ठीक है, फिर भी भारत के ऐसे लोग, ठीक है, जो कि तीर्थ यात्रा पैदल जाते थे। ठीक है, पांच पांच नक्षत्र वाले होटलों में शावर बाथ की सुविधाओं के होते हुए भी गंगा स्नान और संध्या वंदन वंदन का दौर चलता ही रहा। मतलब कि सोचिए शावर बाथ, जब शावर बाथ मतलब बच्चों जो नहाने वाला जो झरना होता है ना, वो होटल में भी था, फिर भी वो सारे सुविधा मिलने पर भी गंगा स्नान करते थे वहाँ पे, है ना। यही कारण यह है कि जब जीवन में उन्नति के लिए अन्य देशवासी नए आविष्कारकों, ठीक है, और उनके द्वारा प्रदान की गई सुविधाओं के पीछे भाग रहे थे, तब भारतवासियों ने अपने रीति रिवाज और रहन सहन पर पूरा विश्वास था। ठीक है, मतलब कि और भी जो देश लोग थे वो उन्नति के पीछे, विकास विकसित चीज़ों के पीछे भाग रहे थे, लेकिन फिर भी भारत के लोग जो है अपने रीति रिवाज, अपनी संस्कृति, अपने कल्चर पे डटे रहे। ठीक है, चलिए उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए इससे रिलेटेड कुछ सवाल पूछे गए, उसका आपको जवाब देना है। देखिए सबसे पहला सवाल क्या पूछा है कि भारतवर्ष कैसा देश है। ठीक है, पुराना, नया, बहुत पुराना, बहुत नया, ठीक है। तो आप लोग को पता है अभी हमने क्या पढ़ा कि भारतवर्ष जो है बहुत पुराना देश है। कैसा देश है? बहुत पुराना। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा बाबू, ठीक है। अगला देखो क्या दिया हुआ है, कौन देश ऋषि मुनियों का देश कहलाता रहा है? ठीक है, तो भारत देश, हमारा प्यारा भारत देश जो है ऋषि मुनियों का देश कहलाता रहा है। क्या है अगला सवाल, सावर बात का क्या अर्थ होता है? ठीक है, तो आप लोग को हम क्या बताएं, सावर बात का मतलब जो स्ना नहाने वाला झरना, ठीक है, तो कहाँ पे है? तो झरना स्नान, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, भारतवासी किस पर डटे रहे? ठीक है, तो भारतवासी जो है किस पर डटे रहे थे? ठीक है, पुरानी सभ्यता संस्कृति पर, नई सभ्यता संस्कृति पर, आधुनिक सभ्यता संस्कृति पर, तकनीकी सभ्यता संस्कृति पर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, पुरानी सभ्यता संस्कृति पे, पुरानी कल्चर पे भारतवासी क्या हुए, डटे रहे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिए क्या है, हवाई जहाज की सैर की सुविधा मिलने पर भी तीर्थ यात्राएं किस प्रकार होती रही? तो पैदल चलकर, है ना। सोचिए हवाई जहाज का भी सुविधा मिल रहा था, ठीक है, फिर भी पैदल चल करके तीर्थ यात्राएं कर रहे थे। सावर बात की भी सुविधा था, मतलब कि स्नान झरना का भी, फिर भी लोग गंगा स्नान कर रहे थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते देखिए, अब इससे एक और गद्यांश इसमें दिया हुआ है, इस गद्यांश को भी आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो सवाल पूछे जाएंगे उसका जवाब देना है, ठीक है। तो देखिए हमने एक गद्यांश और लिया है, क्या है, जब हम किस जिस तरह भोजन करते हैं गाछ वृक्ष भी उसी तरह से भोजन करते हैं। जिस तरह हम लोग खाना खाते हैं बच्चों, उसी तरीके से पेड़ पौधे भी खाना खाते हैं, वही चीज़ कह रहा है, ठीक है। हमारे दांत हैं, कठोर चीज़ खा सकते हैं। न, नन्हे बच्चों के दांत नहीं होते, वे केवल दूध पी सकते हैं। गाछ वृक्ष के भी दांत नहीं होते, इसलिए वे केवल तरह केवल तरह द्रव या वायु से भोजन ग्रहण करते हैं। यहाँ पे बताया गया कि गाछ वृक्ष का भी दांत नहीं होता है, वे क्या करते हैं, सिर्फ जो है तरल द्रव है ना, मतलब जो तरल द्रव है, तरल <laughs> यहाँ तरह लिख दिया, तरल द्रव होना चाहिए, ठीक है। तरल द्रव और वायु से ही क्या करते हैं, अपना भोजन लेते हैं। गाछ वृक्ष जड़ के द्वारा माटी से रसायन करते हैं, मतलब कहाँ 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 से खाना लेते हैं, तो गाछ वृक्ष जो है जड़ से, जड़ से क्या करते हैं, रसायन लेते हैं, ठीक है, रसपान लेते हैं। चीनी में पानी डालने पर चीनी गल जाती है, माटी में पानी डालने पर भीतर बहुत से द्रव गल जाते हैं। गाछ वृक्ष वे ही तमाम द्रव सोखते हैं, ठीक है। जड़ों को पानी ना मिलने पर पेड़ का भोजन बंद हो जाता है, ठीक है। जब जड़ों को पानी नहीं मिलता है बच्चों तो भोजन क्या होता है उसका बंद हो जाता है और पेड़ क्या हो जाता है, मर जाता है। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, खुर्दबीन से अत्यंत सूक्ष्म पदार्थ स्पष्टता देखे जा सकते हैं। पेड़ की डाल अथवा जड़ का उस यंत्र द्वारा परीक्षण करके देखा जा सकता है कि पेड़ में हजारों हजारों नल है, इन्हीं सब नलों के द्वारा माटी से पानी पेड़ के माटी से पेड़ के शरीर में रस का संचार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि दूरबीन है ना, खुर्दबीन लिख दिया यहाँ पे, दूरबीन से या फिर माइक्रोस्कोप बोलो, है ना, माइक्रोस्कोप से क्या बोलते हैं कि हम लोग को पेड़ को देखने के लिए कह रहा है कि उसमें भी छोटे छोटे क्या होते हैं, नल होते हैं, ठीक है, और जिससे माटी से क्या होता है अपना वो रसपान करते हैं, है ना, वहाँ से खींचते हैं पानी को। अब देखिए इससे कुछ सवाल पूछे गए हैं, उसका आपको जवाब देना है। गाछ बिरच का क्या अर्थ है? तो गाछ बिरच का मतलब है बच्चों पेड़ पौधे। क्या मतलब है? पेड़ पौधे, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़िए। गाछ बिरच के क्या नहीं होते हैं? तो गाछ बिरच के पत्ते होते हैं, फूल भी होते हैं, फल भी होते हैं, लेकिन दांत नहीं होते हैं। हम लोग ऊपर में पढ़े थे अभी, गाछ बिरच के क्या होते हैं, दांत नहीं होते हैं, देखिए, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ आइए। गाछ बिरच के किस माटी से रसपान करते हैं? गाछ बिरच किस माटी से रसपान करते हैं? तो ये जड़ के द्वारा, तना के द्वारा, टहनी के द्वारा, पत्तों के द्वारा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का जड़ के द्वारा। जड़ के द्वारा क्या करते हैं वो रसपान करते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखो, पेड़ कब मर जाता है? ठीक है, खाद ना मिलने पर, पानी ना मिलने पर, मिट्टी ना मिलने पर, दवा ना मिलने पर। तो पानी ना मिलने पर पेड़ क्या हो जाता है, मर जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल में। पेड़ के शरीर में रस का संचार किससे होता है बाबू? तो पेड़ के शरीर में रस का जो संचार होता है वो किससे होता है? तो माटी से होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इससे कुछ एक पत्र दिया हुआ, इस पत्र को आपको पढ़ना है और इसका रिक्त स्थान दिया हुआ, मतलब खाली जगह, ठीक है, और उस खाली जगह में आपको क्या करना है, भरना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पत्र को शुरू से लेकर अंत तक पढ़ लेंगे, उसके बाद फिर हम इसको भरेंगे, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं। क्या है, मेरे प्रिय मित्र नमस्कार, तुम्हारा डैश मिला, खुशी हुई, तुम वाद विवाद डैश में प्रथम आए, ठीक है, मैं डैश नहीं सकता, कितना खुश हूँ, तुम इसी तरह मन लगाकर पढ़ाई के साथ साथ विद्यालय के अन्य डैश में भाग लेते रहो, इससे तुम्हें फायदा होगा, डैश फायदा होगा। अब प्रतांत करता हूँ, ठीक है, पत्रांत करता हूँ, मतलब कि पत्र को अंत करता हूँ, ठीक है, तुम्हारा अभिन्न मित्र अनुराग, ठीक है। अब देखिए ग्यारह नंबर पे क्या भराएगा, बारह नंबर पे क्या भराएगा, वो देख लेते हैं हम लोग। देखिए सबसे पहले आप देखिए कि ग्यारह नंबर पे ऑप्शन क्या कह दिया, दोस्त, भाई, पत्र, समान, ठीक है। तो क्या होगा, तुम्हारा डैश मिला, तो सिंपल से भाई तुम्हारा पत्र मिला, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ देखो, तुम वाद विवाद डैश में प्रथम आए हो, ठीक है। तो देखिए तुम वाद विवाद क्रियाकलाप नहीं, गलत, तुम पर, वाद विवाद प्रतियोगिता, हाँ ये सही है, तुम वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम आए हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं पढ़ करके, प्रथम आए हो, मैं मैं क्या नहीं कह सकता, ठीक है, मैं क्या नहीं, मैं बोल नहीं सकता, सॉरी बोल तो यहाँ नहीं सके, मैं कह नहीं सकता, मैं पता नहीं सकता, मैं बात नहीं सकता। ये कहाँ, ये क्या हो जाएगा इसका सही सेंटेंस, मैं कह नहीं सकता कि मैं कितना खुश हूँ। तुम इसी तरह मन लगाकर पढ़ाई के साथ साथ विद्यालय के अन्य अन्य क्या होगा, अन्य क्रियाकलापों में, कामकाज में या काम में या नाम में, तो क्रियाकलाप में है ना, क्या हो जाएगा, अन्य क्रियाकलाप में भाग लेते रहो, तुम्हें इससे तुम्हें क्या होगा, कम फायदा होगा, थोड़ा फायदा होगा, बहुत फायदा होगा, नहीं फायदा होगा, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, बहुत फायदा होगा, ठीक है, इससे तुम्हें फायदा होगा। अब प्रत्यांतर करता हूँ, ठीक है, तुम्हारा अभिन्न मित्र अनुराग, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपको भरना कैसे, मतलब जो सेंटेंस आपका मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे वो चीज़ को आपको भरना है जो सटीक उत्तर है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग यहाँ से आपका ग्रामर है, व्याकरण है, ठीक है, उस व्याकरण से भी आपके सवाल रहेंगे एग्जाम में। क्या है सोलह नंबर देखिए क्या है, विद्वान का स्त्रीलिंग रूप होगा। विद्वान का जो स्त्रीलिंग अगर देखें बच्चों तो विदुषी होता है, क्या होता है, विदुषी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। एक का बहुवचन होगा तो एक का क्या होगा, अनेक होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल में। इसमें संख्यावाचक विशेषण कौन है, तो संख्यावाचक मतलब किसमें नंबर है, ठीक है। सफेद घोड़ा ये तो गुणवाचक हो गया, ठीक है। लाल फूल ये भी गुणवाचक, अच्छी चाहिए भी आपका, लेकिन चार आदमी, चार आदमी देखिए, चार, चार क्या है, संख्या है, ठीक है, संख्या है, इसमें नंबर है, चार आदमी, ठीक है। एक किलो दूध, पाँच किलो दूध, ठीक है, इस तरीके से जो भी सेंटेंस रहेगा, जो मतलब कि जो संख्या में रहेगा वो आपका संख्यावाचक होगा। रचना की दृष्टि से वाक्य के भेद हैं होते हैं, तो रचना की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। कौन कौन सा होता है, तो सरल वाक्य, ठीक है, कौन सा होता है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, ठीक है, और एक मिश्र वाक्य। क्या होता है, एक मिश्र वाक्य, ठीक है। तो तीनों को आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है, इसलिए कि आपके एग्जाम में अगर आता है कि इनमें से कौन सा वाक्य के उदाहरण नहीं है, तो आप लोग उस तो देख जानोगे तब ना जी, ठीक है। आगे देखो बाबू क्या दिया हुआ अगला सवाल कि इनमें से आंख का पर्यायवाची कौन नहीं है, तो नयन है, लोचन है, चक्षु भी है, लेकिन नासिका नहीं है। ये तो नाक का है बाबू, ये नाक का पर्यायवाची शब्द है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा कि ये जो है आंख का पर्यायवाची नहीं है। ने चिन्ह का प्रयोग किस कारक में होता है, तो याद रखिएगा कर्ता ने, कर्ता जो है ये ने चिन्ह का प्रयोग होता है, नहीं पता है, कर्ता ने, कर्म को, इस तरह है ना, इस तरीके से। तो ने चिन्ह का जो प्रयोग कर, किस कारक में होता है, तो ये आपका कर्ता में होता है। अगला सवाल देखिए क्या दिया हुआ है, कमर कसना का मुहावरे का अर्थ क्या है, ठीक है। तो कमर कसना, कमर कस देना, कमर को ढीला करना, तैयार होना या कमर सीधा करना रखना।
तो कमर कसना का जो मुहावरे का अर्थ है बच्चों तैयार होना। क्या हो जाएगा? तैयार होना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। गालियां तो अच्छे बच्चे देते हैं ना, गलत। गालियां तो सच्चे बच्चे देते हैं ना, गलत। गालियां तो गंदे बच्चे देते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। गालियां तो डैश बच्चे देते हैं, कौन से बच्चे? तो गंदे बच्चे, है ना, गंदे बच्चे देते हैं। ठीक है, चलो आप लोग देते हो का? नहीं देना, ठीक है, वरना गंदे बच्चों कहलाओगे आप लोग। अगला सवाल का है बाबू, देखो कि वह घर गया और काम में लग गया, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो वह घर गया और काम में लग गया, यहाँ पे और लग गया बच्चों, तो ये आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संयुक्त वाक्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए, आदर का सही विलोम क्या होगा? तो आदर का होता है निरादर, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। पाठ्य पुस्तक से अब यहाँ पे कुछ सवाल पूछे गए हैं, उसका जवाब देना है। दो बैलों की कथा में दोनों बैलों का नाम क्या था? तो आप लोगों को पता है हीरा मोती। क्या नाम था बाबू? हीरा मोती था। लहासा की ओर पाठ के लेखक का नाम क्या था? तो लहासा की ओर पाठ के जो लेखक थे, ठीक है, वो कौन थे? तो वो थे आपका राहुल सांकृत्यायन, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़िए। क्या दिया, मेरे बचपन के दिन किस प्रकार का पाठ है? तो मेरे जो बचपन का दिन है ये आपका संस्मरण है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, विलासिता की सामग्रियों सामग्रियों से बाजार भरा पड़ा है, ठीक है, यह पंक्ति किस पाठ का है? तो विलासिता की सामग्री बाजार से भरा पड़ा है, ये उपभोक्तावाद की संस्कृति चैप्टर से है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए तीस नंबर क्या दिया हुआ है कि इनमें से हास्य व्यंग्य के रचनाकार कौन है? ठीक है, तो हास्य व्यंग्य के रचनाकार कौन है इसमें से? तो इसका जो राइट उत्तर हो जाएगा बच्चों आप लोग का हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई हास्य व्यंग्य व्यंग्य के रचनाकार है, ठीक है, वही लेखक है। किसको सब श्वासों का सांस कहा गया है? ठीक है, तो ईश्वर को, ईश्वर को, भगवान को सांस, सब सांसों का सांस कहा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। कवि रसखान किनकी भक्ति में लीन रहते हैं? ठीक है, तो ये कृष्ण की भक्ति में लीन रहते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, कवि माखनलाल चतुर्वेदी जेल में कैसे थे? प्रसन्न थे, खुश थे, उदास थे, हताश थे। ठीक है, तो माखनलाल चतुर्वेदी थे वो उदास थे, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखो बाबू क्या दिया हुआ है कि ग्राम श्री कविता में किस ऋतु का वर्णन हुआ है? ठीक है, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, शिशिर ऋतु। तो ग्राम श्री जो कविता है बच्चों उसमें शिशिर ऋतु का वर्णन हुआ है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, वीडियो अच्छा लग रहा है मेरे बच्चों तो वीडियो जितने लोग देख रहे हैं, ठीक है, जितने लोग उतने लोग लाइक जरूर करेंगे। ऊपर में लाइक का ऑप्शन होगा, लाइक जरूर करना। ठीक है, आप लोग लाइक करने में क्या कंजूसी मत करना। ठीक है, और उसके बाद लाइक करने के बाद शेयर इस वीडियो को जरूर कर देना। ठीक है, कम से कम दस दस बच्चों को आपका काम है करना। अगला सवाल क्या दिया हुआ है, हाँ, आप बोलेंगे कि सर हम हम मेरा करने से क्या फ़ायदा होगा? अरे बाबू, आपको जब थोड़ा सा भी अगर हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है, आपको ज़रा सा भी अगर मेरे से हेल्प मिल रहा है तो आप थोड़ा सा वीडियो को ज़्यादा शेयर करो, ठीक है। बोले ना कि अगर mission 2 को, अगर mission 2 चैनल को आप 10% भी सपोर्ट करते हो ना, तो mission 2 है आपके सपनों को सपोर्ट करता है, ठीक है। इसीलिए आप क्या करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है। तो अगर आपको फ़ायदा लेना है हमारे चैनल से, आपको लगता है कि हमारे द्वारा आपको डेली वीडियो मिले, ठीक है, हर दिन मिले और आपको अच्छे तरीके से इसी तरीके से पढ़ाया जाए, तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्या नंबर था हमारा? हरा ठिगना ना, हरा ठिगना चना का वर्णन किस कविता में हुआ है? तो हरा ठिगना का जो कविता जो वर्णन हुआ है ये चंद्रगहना से लौटती बेर, यानी ऑप्शन नंबर 20 का राइट हो जाएगा। रीढ़ की हड्डी पाठ के लेखक का नाम क्या है? तो रीढ़ की हड्डी के पाठ का जो लेखक का नाम है वो आपका जगदीश चंद्र माथुर, यानी ऑप्शन नंबर 20 का राइट हो जाएगा। मृत्यु का तरल दूत किसे कहा जाता है? तो मृत्यु का तरल दूत किसे बोला जाता है? पानी को, नदी को, तालाब को, बाढ़ को। बाढ़ को। ये मृत्यु का क्या है? तरल दूत है, ठीक है। बाढ़ आता है तो देखते हैं सब चीज़ बर्बाद कर देता है, यही इसीलिए इसको मृत्यु का तरल दूत कहा गया है। अगला सवाल दिया, माटी वाली कहानी कहानी में किस समस्या का प्रकाश डाला गया है? बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, विस्थापन, आवासन। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा विस्थापन, ठीक है। रीढ़ की हड्डी पाठ में विवाह योग्य कन्या का नाम क्या था? तो उमा नाम था। क्या नाम था? उमा। जो विवाह योग्य जो कन्या थी वहाँ उनका नाम था उमा, ठीक है। चलिए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्या है लास्ट सवाल है मेरे प्यारे बच्चों, 40वां नंबर, ठीक है। इस जल प्रलय में पाठ की पाठ में किस शहर में आई बाढ़ का वर्णन किया गया है? ठीक है, पटना, छपरा, हाजीपुर, दरभंगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पटना, ठीक है। जो इस जल प्रलय में जो शहर में आया बाढ़ है वो कौन से शहर में वर्णन हुआ था? तो ये आपका पटना के बारे में बताया गया था, ठीक है। चलिए, तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोग का 40 महत्वपूर्ण सवाल। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा इस वीडियो को तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, शेयर करना है। और हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, आपको साइंस का, ठीक है, साइंस का, एसएसटी का, मैथ का, ठीक है, और साथ ही साथ आपके इंग्लिश का, ठीक है, इंग्लिश हो गया, और क्या बच गया जी, हिंदी का जो अभी हमने पढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये सारे सब्जेक्ट का आपको अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिए हैं जो कि आप 1 मार्च और 2 मार्च की तैयारी यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। और मैथ का सभी का सभी प्लेलिस्ट में आपको सभी प्लेलिस्ट में आपको 8 से 10-10 वीडियो मिलेगा प्रत्येक सब्जेक्ट का, ठीक है। और लगातार इसी तरीके से तैयारी करवाया जा रहा है, तो आप जाकर प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें। अगर आपको प्लेलिस्ट देखना नहीं आता तो आप हमें नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है, अगली वीडियो में आपको प्लेलिस्ट देखना सिखा देंगे, ठीक है। तो और हमारे अगर अभी हमारे से जुड़ नहीं पाए हैं तो आप हमारा Watsapp Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जुड़ जाएंगे बच्चों, वहाँ पे आपको अपडेट मिलते रहेगी, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं, चाहे आपका Jac Board से कोई भी अपडेट आए, चाहे छुट्टी से रिलेटेड, चाहे कोई भी चीज़ से रिलेटेड, ठीक है, आपके एग्ज़ाम के या एडमिट कार्ड के या रिजल्ट के, वो सारे अपडेट आपको चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। इसलिए चैनल से आप जुड़ जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.